नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Prince education point पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RPF Constable & SI का। आप सभी लोगों को पता है कि जिन भी कैंडिडेट ने अपना फॉर्म जो है चौदह मई 2024 तक आकर आपने फॉर्म भरा था, लेकिन आपका पेमेंट किसी भी कारण से नहीं हो पाया था, तो उन सभी के लिए पेमेंट के बारे में ये बता रहा है। लेकिन फॉर्म आपका देखिए सबमिटेड होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को भर पाओगे, ठीक है। फॉर्म भरने का मतलब है कि आप फॉर्म को कंप्लीट कर पाओगे, फीस को अपनी कट कर पाओगे, ठीक है। क्योंकि सभी कैंडिडेट की केवल उस दिन क्या हुआ था कि बस फीस में ही दिक्कत आ रही थी, बाकी आपका फॉर्म अगर कंप्लीट और सबमिटेड है तभी आप अपना पेमेंट कैसे करेंगे, तो वो पूरा डिटेल में मैं आप सभी को बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं पूरा डिटेल में। अगर आप इसी तरह की अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मैं जब भी कोई आगे Video लेके आऊँ उसका आपको तुरंत का तुरंत अपडेट मिल।
चलिए बाय।
मैं आ चुका हूँ आप सभी के सामने, देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोगों को मैं दिख रहा हूँ, ठीक है। आरआरबी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे आप लोग अच्छी तरह से देख सकते हैं। लेटेस्ट अपडेट में आपको ये दिख रही होगी डिटेल, ठीक है। सी एन नंबर ये सारी डिटेल दिखा रहा है कि यहाँ पे notice for payment of application to fees to the those candidate who have already submitted their application, ठीक है, their application before closing date, मतलब ये जो आपकी 14 मई 2024 की जो डेट थी आपकी, उससे पहले अगर आपने जो अपना फॉर्म को सबमिट कर दिया है तभी आप यहाँ पे फीस को पेमेंट कर पाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए आपको सिंपली क्या करना है कि यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको अप्लाई का, अप्लाई बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे उसके बाद आपको यहाँ पे ऑलरेडी have an account का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो उसके बाद आपसे क्या करना है कि आपको साइन इन के करना है। साइन इन कैसे करना है, या तो आप पहले कॉलम में आप लोग अपनी ईमेल आईडी डालोगे या फिर आप अपना ईमेल आईडी डाल सकते हैं, ठीक है, या फिर अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी, कोई भी एक चीज़ यहाँ पे आप लोग डालोगे। डालने के बाद उसके बाद यहाँ पे अपना जो भी होगा पासवर्ड इस कॉलम में क्लिक करके पासवर्ड फिलअप करोगे। उसके बाद क्या करना है कि ये जो कैप्चा कोड है, मान लो 21 और 38, ठीक है, 21 38, इस तरीके से ये कैप्चा कोड डालोगे और देन आपको लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं इसको लॉगिन करके आप सभी के सामने दिखाता हूँ अभी आपको। जैसे ही दोस्तों आप लोग अपना आईडी पासवर्ड डाल के इसको लॉगिन कर लोगे तो उसके बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आप सभी के सामने खुल के आएगा, जो कि आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पूरी आपकी आईडी आप सभी के सामने आ जाती है। यहाँ पे देख सकते हैं जनरल इंस्ट्रक्शंस का ऑप्शन मिलता है आपको। दूसरे नंबर पे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलता है और तीसरे नंबर पे आपको देखिए एप्लीकेशन हिस्ट्री का नंबर मिलता है, ठीक है। तो आपको तीसरे नंबर पे ही क्लिक करना है एप्लीकेशन हिस्ट्री वाले ऑप्शन पे, और जैसे ही आप एप्लीकेशन हिस्ट्री पे क्लिक करते हैं तो आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि उन्होंने दो फॉर्म भरे थे, जो कि आप लोगों का कांस्टेबल का पेमेंट वगैरह सब कुछ इनका कंप्लीट है। लेकिन इन्होंने क्या किया था कि एक एसआई का भी फॉर्म भरा था, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन क्या हुआ कि इनका जो पेमेंट था वो आप लोग यहाँ पे अच्छे से चेक कर पाए होंगे, पेमेंट नॉट डन, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि इनका पेमेंट किसी भी कारण से नहीं हो पाया था, लेकिन इनका फॉर्म जो कंप्लीट हो चुका था। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, आप लोग यहाँ पे पे नाउ का ऑप्शन आपको अच्छे से दिख रहा होगा, पे नाउ पे क्लिक करना होगा आपको, ठीक है। अगर आप पेमेंट करना चाहते हैं तो सिंपली आप लोग पे नाउ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए इनकी फीस दिखा देगा, फीस कितनी है। उसके बाद आपको पे नाउ पे क्लिक करना है। उसके बाद I agree, I agree पे क्लिक करना है और ओके प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आप सभी के सामने खुल के आएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे देखिए अगर आप चाहते हैं कि अपना कार्ड से या डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से करना चाहते हैं तो कार्ड नंबर डालेंगे यहाँ पे।
उसके बाद आपको कार्ड नंबर वाले, जिसका कार्ड का नाम है उस पर वो नाम डालेंगे। उसके बाद आपको expiry month and date on year डालना है आपको, ठीक है। उसके बाद ईयर सेलेक्ट करना और जो सीवीवी पीछे लिखा रहता है वो सीवीवी डालेंगे और पे नाउ पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद आप अपना पेमेंट कर पाएंगे। ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे जाएगा और देन आप अपना पेमेंट कंप्लीट कर लोगे, ठीक है। अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते, अगर आप मान लो नेट बैंकिंग के थ्रू करना चाहते हैं तो नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अपनी जो भी बैंक है वो अपना बैंक सेलेक्ट करनी है और बाकी डिटेल आपको फिलअप करनी है, ठीक है। नहीं तो अगर आप कुछ भी नहीं है आपके पास तो सिंपली आप अपना फ़ोन पे पे फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे जो भी अगर आप चलाते हैं वो उससे भी आप कर सकते हैं। चाहे तो आप अपना यूपीआई आईडी एंटर करके भी कर सकते हैं या फिर अपना चाहे तो आप क्यूआर कोड भी यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। मान लो हम इसको क्यूआर कोड जनरेट करते हैं, यहाँ पे जैसे हम क्यूआर कोड जनरेट करेंगे तो ओके पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये क्यूआर कोड जनरेट होकर आ चुका है और इसमें देखिए टाइम दिखा रहा है, यहाँ पे टोटल तीन मिनट का टाइम मिला है कि तीन मिनट के अंदर हमको ये पेमेंट कंप्लीट करना है, ठीक है। पेमेंट कंप्लीट करना है तो चलिए हम इसको स्कैन करेंगे किसी भी किसी भी यहाँ फ़ोन में आपके जो भी ऐप चलाते हो आप, गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम जो भी आप लोग चलाते हैं या जो भी पे चलाते हैं वो पेमेंट आप लोगों को यहाँ पे सेलेक्ट करना है, ठीक है। जैसे आप इस पेमेंट को यहाँ पे सेलेक्ट करोगे, जैसे कि मैं अभी आपके सामने करता हूँ, तो दोस्तों मैंने अपने फ़ोन में अपना जो भी था मेरा ब्राउज़र मैंने अपना खोल लिया है और अब मैं इस क्यूआर कोड को स्कैन करता हूँ। स्कैन करने के बाद यहाँ पे देखिए डायरेक्टली आपको पेमेंट यहाँ पे आ जाएगा कि कितना आपको पेमेंट करना है, वो आपको भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद आपको ओके करना होगा। ओके करने के बाद आपका जो भी यूपीआई नंबर है, पिन है, वो आप लोग डालेंगे और डालने के बाद इसको सबमिट कर देंगे और उसके बाद आपका पेमेंट क्या होगा कि सक्सेसफुल हो जाएगा। और जैसे आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाता है तो देखिए आपको वेट करना होगा, एक मिनट वेट करना पड़ेगा, ज़्यादा नहीं चलेगी। हमारा पेमेंट तो कंप्लीट हो चुका है हमारी तरफ से, लेकिन ये वेबसाइट कब तक अपने अपडेट होता है अपने आप ही अपने आप लेगा, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। देखिए ऑटोमेटिकली आपका रिफ्रेश कर रहा है। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं हमारा पेमेंट जो है कंप्लीट हो चुका है, जो कि आप लोग देख सकते हैं पेमेंट सक्सेसफुली यहाँ पे आपके सामने दिख रहा होगा आपको। चाहे तो आप इसका, चाहे तो आप देखिए इसका प्रिंट लेना चाहें प्रिंट भी ले सकते हैं, नहीं तो आप इसको बैक करना चाहें तो सिंपली बैक कर सकते हैं, ठीक है। बैक करने के बाद देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इनका पेमेंट जो सक्सेस आ चुका है, ठीक है। उसके बाद आप चाहें तो देखिए यहाँ पे व्यू एप्लीकेशन का ऑप्शन नजर आ रहा होगा आपको, व्यू एप्लीकेशन भी कर सकते हैं और किसी भी व्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म भरा होगा वो आप सभी के सामने आ जाएगा और नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा प्रिंट एप्लीकेशन का। प्रिंट एप्लीकेशन पे क्लिक करके आप लोग अपना प्रिंट भी इसको ले सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप लोग अपना कंप्लीट प्रिंट इसको ले पाएंगे, ठीक है भाई। या फिर अगर आप फॉर्म में किसी भी तरह का मॉडिफाई करना चाहते हैं, करेक्शन करना चाहते हैं तो करेक्शन भी कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। ये चीज़ क्लियर होगी होगी आपके दिमाग में। तो ये था कुछ कंप्लीट प्रोसेस कि आपको अपना जो भी कैंडिडेट अपना फीस पेमेंट नहीं कर पाए थे तो वो अपना किस तरीके से करेंगे। तो आई होप आप सभी लोगों को क्लियरली समझ में आ गया होगा कि फीस पेमेंट आपको किस तरीके से करनी थी। जो कैंडिडेट अपना फॉर्म चौदह मई 2024 से पहले अपना फॉर्म भर चुके थे लेकिन फीस नहीं कट पाई थी, तो उन सभी के लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। और अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा हो दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर अपने यार दोस्तों में कर सकते हैं और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड वंदे मातरम।